मिडिल क्लास आदमी और एक गरीब आदमी के बीच में सिर्फ एक हॉस्पिटल के बिल का फर्क होता है। अगर मिडिल क्लास आदमी के घर में किसी को बड़ी बीमारी आ गई तो वो गरीबी रेखा से नीचे आके खड़ा हो जाता है। देखिए, कॉमन सेंस के लिए एमबीबीएस करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन जिसको आप भगवान मान के इतना भरोसा करते हो वो डॉक्टर आपको उस कंपनी की दवाई लिखता है जिस कंपनी से उसको पैसा आया होता है। डॉक्टरों का परसेंटेज बना होता है। अगर आप मार्केट में पता करोगे तो इस समय 30 से 40% का रेट चल रहा है डॉक्टरों का, और जो बाहर की ट्रिप स्पॉन्सर होती है रेगुलर बेसिस पे वो अलग से। इंडिया पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ी कंट्री है जेनरिक दवाएं एक्सपोर्ट करने में। हम पूरे वर्ल्ड में सबसे सस्ते दामों में जेनरिक दवाएं देते हैं और इंडिया में आपको जेनरिक दवाएं मिल ही नहीं रही हैं। इससे बड़ा कोई जोक नहीं हो सकता। आपको पैथोलॉजी लैब खोलने के बाद वहां के डॉक्टर से जाके मिलना होगा, उनसे रेट सेट करने होंगे, तब आपके पास लोग आएंगे। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में doctors के प्रॉपर सेल्स टारगेट होते हैं, सेल्स रिव्यू मीटिंग्स होती हैं, हर महीने का कोटा फिक्स होता है, पेशेंट को एडमिट कराने से लेकर सर्जरी कराने तक के टारगेट्स होते हैं। देखिए, जब भी कोई नई बीमारी दुनिया में आती है तो उसकी दवाई बनाने में बहुत ही रिसर्च, पैसा और टाइम लगता है। 2.6 बिलियन डॉलर्स तक लग जाते हैं जब किसी नई दवाई को ढूंढा जाता है किसी बीमारी के इलाज के लिए। और इतना पैसा और टाइम लगने के बाद भी कंफर्म नहीं है कि दवाई बन ही जाएगी। एक छोटे से एडवर्स इफेक्ट से सारा पैसा वेस्ट हो जाता है। इसलिए जब भी कोई कंपनी दवाई बनाती है तो उसे पेटेंट करवाती है और आने वाले 20 साल तक सिर्फ वही इनोवेटर कंपनी उस दवाई को बेच सकती है अपनी मर्जी के रखे हुए रेट पे। कोई और कंपनी चाहे तो उस दवाई को बना के बेच नहीं सकती। इस पूरे 20 साल तक इनोवेटर कंपनी अपनी कॉस्ट निकालती है और इस दवाई को brandedmedicine कहा जाता है। और ये सब इसलिए किया जाता है ताकि इनोवेटर कंपनी जो है उसको रिवॉर्ड मिल सके उसकी मेहनत का और वो अपना लगा हुआ पैसा निकाल पाए। और जैसे ही 20 साल कंप्लीट हो जाते हैं तो उस समय दवाई को कोई भी कंपनी बना के बेच सकती है और जब कंपनी उसको बना के मार्केट में बेचती है तो उसको कहा जाता है gnericmedicine. एक gnericmedicine brandedmedicine से काफी सस्ती मिलती है, क्योंकि पहली चीज तो यह है कि सारी कंपनीज उसको बना रही हैं तो कंपटीशन बढ़ जाता है और इन सब कंपनीज में रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कोई खर्चा नहीं हुआ होता, तो कम रेट में भी वो अपना प्रॉफिट कमा लेती हैं। एफडीए के हिसाब से एक gnericmedicine 80 से 85% सस्ती होती है एक brandedmedicine के कंपैरेटिवली। भले ही gnericmedicine brandedmedicine से सस्ती होती है, लेकिन दोनों में कुछ भी फर्क नहीं होता। दवाइयों का केमिकल कॉम्पोजिशन, सॉल्ट, स्ट्रेंथ सब सेम होता है। यहाँ तक कि दोनों दवाइयों को अगर किसी सॉल्वेंट में डिसॉल्व किया जाए तो एक सेकंड तक का फर्क नहीं होता। लेकिन gnericmedicine ड्रग्स कंपनीज को बिल्कुल पसंद नहीं होती, क्योंकि ब्रांडेड दवाइयों में जो मुनाफा होता है उसके कंपैरेटिवली gnericmedicine में कुछ भी नहीं होता। ये जो 20 साल का गोल्डन टाइम होता है जिसमें कोई कंपटीशन नहीं होता, जो मन करे वो रेट खुद डिसाइड करो और लोगों की मजबूरी होता है सिर्फ आपसे ही लेने की, ये ड्रग्स कंपनियों को बहुत ज़्यादा पसंद है। ड्रग्स कंपनी का मतलब होता है कि फार्मा कंपनीज जो दवाई बनाती हैं। तो कंपनीज क्या करती हैं, जब इसका पेटेंट खत्म हो जाता है और दवाई मार्केट में आके सस्ते दामों में बिकती है तो सेम मेडिसिन का न्यू वर्जन निकाल देते हैं।
ओरिजिनल कंपाउंड को थोड़ा सा चेंज करके नए नाम का पेटेंट डाल के उसको ज़्यादा दामों में बिना किसी कंपटीशन के मार्केट में बेचते हैं। अब पैरासीटामोल एक gnericmedicine है, तो इस पैरासीटामोल में थोड़े से चेंजेस करके आपको अलग अलग कंपनी के नाम से आपको दवाइयाँ बेच दी जाती हैं। आप कभी गौर से देखेंगे तो उसके अंदर जो सॉल्ट लिखा होता है वो एकदम सेम होता है। कुछ केसेस में ये लोग ऐसा भी करते हैं कि पैरासीटामोल और सिट्रिजिन को उठा के एक कॉम्बिनेशन बना दिया जाता है, एक नई कंपनी के नाम से मेडिसिन लॉन्च कर दी जाती है महंगे दामों में। 650 मिलीग्राम की पैरासीटामोल आप किसी भी कंपनी से लोगे वो सेम ही काम करेगी। एक gnericmedicine में और एक brandedmedicine में कोई भी फर्क नहीं होता। अब बात यह है कि मेरे कहने से आप क्यों इतना बड़ा रिस्क लेके जेनेरिक दवाइयाँ लेने लगोगे। इनफैक्ट मेरा जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो भी इंजीनियरिंग का है, मेडिकल का तो है नहीं। देखिए, कॉमन सेंस के लिए एमबीबीएस करने की जरूरत नहीं होती। जो जो मैंने आपको अभी बताया है ये मैं अपने मन की बात नहीं बोल रहा हूँ, ये सेम बात हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ने मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे आके बोली है कि जेनेरिक दवाइयाँ ही लीजिए, कोई फर्क नहीं होता जेनेरिक और brandedmedicine में।
कि जेनरिक दवा खरीदने के लिए उसके लिए काफी है और दवा खरीदने की जरूरत नहीं है।
इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, knowledge partner of this video is Navi health insurance, co founded by Sachin Bansal, ex co founder of Flipkart. किस तरह से इन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस इंडस्ट्री के प्रॉब्लम को एक अलग सोच से हैंडल किया है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो टॉपिक पे वापस आते हैं। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने न जाने कितनी बार हमारे doctors को एडवाइजरी जारी की है कि सिर्फ जेनेरिक दवाइयां ही लिखें पेशेंट्स को। इस चीज को समझाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जन औषधि केंद्र तक लॉन्च किए हैं जहां सिर्फ जेनेरिक दवाइयां ही मिलती हैं। इनफैक्ट 2017 में यह बोला गया कि अगर doctors जेनेरिक दवाइयां नहीं लिख रहे हैं तो एक बिल पास करके लॉ बना दिया जाएगा जेनेरिक दवाइयों का, जो हर डॉक्टर को मानना होगा। डब्ल्यू एच ओ ने ऑन रिकॉर्ड बोला है कि जेनेरिक दवाइयां यूज करने से काफी कम पैसों में लोगों का इलाज हो पाएगा। इसके बाद भी जो जो मैंने बोला है आपको, आप अपने मोस्ट ट्रस्टेड डॉक्टर से कंफर्म करके उसके बाद ही यकीन करें। देखिए, अगर कोई एक रुपए की चीज़ है तो वो मार्केट में बीस रुपए की बिक ही नहीं सकती, सिर्फ एक ही कंडीशन में बिक सकती है अगर डॉक्टर आपको बोले, वरना सेम चीज़ के ज़्यादा पैसे दुनिया में कोई देता ही नहीं है। आप जब मेडिकल स्टोर पे जाके दवाई मांगते हो और वो कहता है कि किसी और कंपनी की सेम दवाई दे दूं, तो आप साफ मना कर देते हो। इस लेवल का ट्रस्ट होता है आपका डॉक्टर के ऊपर। लेकिन जिसको आप भगवान मान के इतना भरोसा करते हो, वो डॉक्टर आपको उस कंपनी की दवाई लिखता है जिस कंपनी से उसको पैसा आया होता है। फार्मा कंपनीज ने पूरी तरीके से इंडिया के healthcare system को हाईजैक कर लिया। इन कंपनियों का फायदा होता है ब्रांडेड ड्रग्स बेचने में, इसलिए फार्मा कंपनियां डॉक्टरों को पैसे देती हैं पेशेंट को ब्रांडेड ड्रग्स बेचने के लिए। डॉक्टरों का परसेंटेज बना होता है। अगर आप मार्केट में पता करोगे तो इस समय 30 से 40% का रेट चल रहा है डॉक्टरों का, और जो बाहर की ट्रिप स्पॉन्सर होती है रेगुलर बेसिस पे वो अलग से। यही रीजन है कि डॉक्टर जेनेरिक दवाओं की बजाय ब्रांडेड दवाएं लिखते हैं। और अगर कोई डॉक्टर ईमानदारी से काम करना भी चाहे तो इन्होंने मेडिकल स्टोर्स पे भी पैसे पहुंचा रखे हैं। मान लीजिए कोई डॉक्टर जेनेरिक दवाई लिख भी दे तो आप पर्चा लेके घूमते रह जाओगे, आपको जेनेरिक दवाई मिलेगी ही नहीं किसी भी मेडिकल स्टोर पे।
फार्मा कंपनियों ने ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी लगाई है कि पूरा मेडिकल स्टोर ब्रांडेड दवाओं से भरा हुआ है। और ये मैं हर डॉक्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, ये मैं सिर्फ उन डॉक्टर की बात कर रहा हूँ जो डॉक्टर अपना ज़मीर बेच आए हैं। फार्मा कंपनियों ने मार्केट में ये चीज़ इंजेक्ट कर दी है बहुत ही अच्छे तरीके से कि gnericmedicine जो है वो लेस इफेक्टिव है, ब्रांडेड और जो महंगी दवाइयाँ हैं वो बहुत अच्छे से इलाज कर सकती हैं। ये कोई भी दवाई हो, चाहे वो ब्रांडेड हो या जेनेरिक, मार्केट में वो तभी आती है जब एफडीए अप्रूव करता है। अगर जेनेरिक दवाई लेस इफेक्टिव होती तो वो मार्केट में आ ही नहीं सकती। जेनेरिक हो या ब्रांडेड, दोनों medicine same set of testing से पास होती हैं तभी मार्केट में आती हैं। इसके साथ साथ इंडिया के अंदर दवाई बनाने वाली जो कंपनियां हैं वो अपने नाम से दवाइयां बना रही हैं, अपने नाम से जीएसटी कटवा के दवाइयां बेच रही हैं, उसके नाम से डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। अगर कोई भी कंपनी डुप्लीकेट दवा बनाते हुए पकड़ी गई तो उसको उम्र कैद की सजा होती है। आप कह सकते हो कि उस दवाई से मरेगा नहीं कोई, लेकिन असर उतना नहीं होगा जितना ब्रांडेड दवाइयों का होता है। तो आप ये चीज़ भी जान लीजिए, अगर कोई कंपनी ऐसी दवाई बनाती है जो लेस इफेक्टिव हो, जो दिए गए स्टैंडर्ड से सिर्फ एक सेकंड भी लेट डिसॉल्व हो, तो दो साल की सजा है कानून में। कोई भी आदमी कंपनी खोल के इतना बड़ा रिस्क नहीं लेगा। मान लो कि आपका डुप्लीकेट या फर्जी दवाई बनाने का काम हो तो आप ब्रांडेड दवाइयों की डुप्लीकेसी करोगे, ना कि जेनरिक दवाइयों की। जेनरिक दवाइयाँ तो पचास पैसे, सत्तर पैसे की आती हैं, लेकिन महंगी दवाइयाँ आती हैं ब्रांडेड दवाइयाँ। जो असली प्रॉफिट होगा डुप्लीकेसी में वो ब्रांडेड दवाइयों से होगा। के सुजाता राव जो यूनियन सेक्रेटरी थी ministry of health and family में 2010 तक, इन्होंने अपने टेन्योर में कहा कि जितने भी गवर्नमेंट doctors हैं उनके लिए मैंडेटरी होगा कि वो सिर्फ जेनेरिक दवाएं ही लिखें। सुजाता राव ने यह ऑन रिकॉर्ड कहा कि इनको सीनियर्स ने इस चीज़ के लिए मना किया और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से भी प्रेशर आया इसको बंद करने के लिए। इस चीज़ से आप समझ सकते हैं कि फार्मा कंपनीज ने कितने अंदर तक पैर जमा रखे हैं। गवर्नमेंट ने मल्टीपल एडवाइजरी जारी की है और क्लियरली बोला है कि doctors को जेनरिक दवाएं ही लिखनी है। उसके बाद भी doctors गाइडलाइंस फॉलो ही नहीं करते हैं।
ऊपर इतना प्रेशर आया था कि जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हों या सीनियर ऑफिसर्स हों कि हमें क्यों बकवास ड्रग्स दे रहे हैं, जेनरिक ड्रग्स क्यों दे रहे हैं, हमें ब्रांडेड ड्रग्स चाहिए।
सरकारी फार्मेसी में जेनेरिक दवाएं ही मिलती हैं। एक आदमी सरकारी हॉस्पिटल में जाता है, वहां डॉक्टर को अपनी बीमारी दिखाता है, फिर छह से सात घंटे सरकारी फार्मेसी में लाइन में लगता है और नंबर आने के बाद उसको ये बोला जाता है कि जो पर्चा आप लेके आए हैं इसमें ब्रांडेड दवा के नाम लिखे हैं, यहाँ सिर्फ जेनरिक दवाएं मिलती है और आप जेनरिक दवा लिखवा के आओ डॉक्टर से। डॉक्टर जानता है कि सरकारी हॉस्पिटल में जेनरिक दवाएं ही मिलती हैं, उसके बाद भी ब्रांडेड दवाएं लिखी जाती हैं ताकि वो बाहर से जाके उसी कंपनी की दवाएं खरीदे। गवर्नमेंट अगर ये मैंडेटरी भी कर दे कि doctors को सिर्फ जेनरिक दवाइयां लिखनी है तो फार्मा कंपनी दवाइयों की शॉर्टेज कर देंगी मार्केट में, उससे पूरा health system ब्रेक होने का डर है। गवर्नमेंट ने जो जन औषधि केंद्र खोले हैं वहां पे भी लिमिटेड जेनरिक दवाएं मिलती हैं। इंडिया पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ी कंट्री है जेनरिक दवाएं एक्सपोर्ट करने में। हम पूरे वर्ल्ड में सबसे सस्ते दामों में जेनरिक दवाएं देते हैं और इंडिया में आपको जेनरिक दवाएं मिल ही नहीं रही हैं। इससे बड़ा कोई जोक नहीं हो सकता। देखिए, आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सी जेनेरिक है और कौन सी ब्रांडेड है?
पहली चीज तो यह है कि जेनरिक सस्ती होती है और जेनरिक दवाई उसके सॉल्ट के नाम से चलती है, लेकिन हर किसी के लिए इतना पहचानना और समझना आसान नहीं होता। आप सीधे जाइए www.janaushadhi.gov.in पे और उसमें प्रोडक्ट पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में जाके दवाई का कोड या फिर उसका नाम डालिए, आपके पास जेनरिक दवाई की लिस्ट आ जाएगी और रेट भी कंपेयर कर सकते हैं आप उसमें। लिंक मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेडिसिन दो कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूटेड होती हैं, असेंशियल मेडिसिन और नॉन असेंशियल मेडिसिन। असेंशियल मतलब आवश्यक और नॉन असेंशियल मतलब अनावश्यक, जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है। इंडिया के अंदर 348 असेंशियल ड्रग्स हैं। एक बार किसी दवाई को गवर्नमेंट ने national list of essential medicine में डाल दिया, उसके बाद प्राइस क्या होगा उस दवाई का वो गवर्नमेंट अथॉरिटीज कंट्रोल करती हैं और फार्मा कंपनीज का कंट्रोल हट जाता है। इसलिए pharma companies non essential drug से कमाती हैं। डॉक्टर हो, मेडिकल स्टोर हो, पैसे दे के रेकमेंड करवाती हैं अपनी दवाइयों को। जो डॉक्टर मनी माइंडेड होते हैं, जिन्होंने पैसे ले रखे होते हैं, वो एक दो असेंशियल दवाइयों के साथ साथ पाँच छः नॉन असेंशियल दवाइयाँ चिपका देती हैं और मरीज बेचारा उस डॉक्टर की लिखी दवाई को ढूंढता रहता है। इससे बड़ा विश्वासघात कोई हो नहीं सकता। नॉन एसेंशियल ड्रग्स, जैसे कि नाम में ही मेंशन है, अनावश्यक, ये इन 348 एसेंशियल ड्रग्स के नए नए वर्जन होते हैं। इंडिया में एसेंशियल ड्रग्स 348 हैं और नॉन एसेंशियल ड्रग्स 14,000 से भी ज़्यादा हैं। एक ही सॉल्ट को अलग अलग ट्रिक से पेटेंट करवा के महंगे दामों में बेचते हैं। आपको अगर एक पैथोलॉजी लैब खोलनी है, आप कितनी शानदार लैब खोल के बैठ जाओ, एक भी आदमी नहीं आएगा। आपको पैथोलॉजी लैब खोलने के बाद वहाँ के डॉक्टर से जाके मिलना होगा, उनसे रेट सेट करने होंगे, तब आपके पास लोग आएंगे। यही रीज़न है आप छोटी सी चीज़ लेने जाते हो, वहाँ पे 50 टेस्ट डॉक्टर लिख देता है। कुछ पैथोलॉजी लैब वाले ज़्यादा मार्जिन बनाने के चक्कर में सिंक टेस्ट कर देते हैं। सिंक टेस्ट का मतलब हुआ आपका सैंपल सिंक में डाल देंगे और आपको फेक रिपोर्ट दे देंगे। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में doctors के प्रॉपर सेल्स टारगेट होते हैं, सेल्स रिव्यू मीटिंग्स होती हैं, हर महीने का कोटा फिक्स होता है, पेशेंट को एडमिट कराने से लेकर सर्जरी कराने तक के टारगेट्स होते हैं। एक पुणे बेस्ड एनजीओ है जिसका नाम है साथी, उसके कोऑर्डिनेटर डॉक्टर अभय शुक्ला ने एक सर्वे किया और उनकी रिपोर्ट के हिसाब से इलेक्टिव सर्जरी doctors और हॉस्पिटल्स की पहली पसंद होती है। इलेक्टिव सर्जरी वो सर्जरी है जहां बिना सर्जरी के भी काम चल सकता है, बट उसके बाद भी डॉक्टर सर्जरी कर देते हैं। कुछ केसेस में जो एजेड लोग होते हैं जिनको सर्जरी कुछ सालों बाद करवाने की जरूरत होती है, उनकी सर्जरी भी पहले कर देते हैं अपना टारगेट पूरा करने के लिए। फरवरी में साथी ने एक रिपोर्ट जारी की जिसमें मेंशन था कि एक डॉक्टर को इसलिए निकाल दिया गया क्योंकि उसने 10% कन्वर्जन ही किया सर्जरी का। अगर 2 लाख की सर्जरी है तो उसमें से 25,000 डॉक्टर को जाएगा और बाकी हॉस्पिटल रखेगा। इसलिए सेकंड ओपिनियन या फिर अपने ट्रस्टेड डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ही जरूरी है। 44% पेशेंट जिन्होंने सेकंड ओपिनियन लिया उनको सर्जरी की जरूरत ही नहीं पड़ी। आप जब भी कोई इलाज करवाने जाते हैं आपको डिस्चार्ज समरी दी जाती है, उसमें स्टेप बाय स्टेप बताया जाता है कि क्या दिक्कत थी और सर्जरी क्यों की गई। आप देखेंगे मैक्सिमम हॉस्पिटल्स में ये जो डिस्चार्ज रिपोर्ट होती है देते ही नहीं है। Two third of the population गरीबी से जूझ रही है, उसको रोटी तक नसीब नहीं हो रही है, उसको आप brandedmedicine लेने पे मजबूर करेंगे तो वो मर ही जाएगा।
एक दिन की अर्निंग सौ रुपए है, उसमें से आधा पैसा दवाई में जाएगा तो देश गरीबी से कैसे आजाद होगा? हर डॉक्टर को पता है कि असली कमाई शहरों में होती है, तो गांव में कोई डॉक्टर जाना नहीं चाहता। रूरल एरिया में doctors की बहुत कमी है। रूरल एरिया में 57% doctors जो अपने आप को डॉक्टर कहते हैं उनके पास मेडिकल डिग्री ही नहीं है। उसमें से 31% doctors ऐसे हैं जो सिर्फ ट्वेल्थ पास हैं। मतलब कि रूरल एरिया में 57% मुन्ना भाई घूम रहे हैं। इस चीज को लेके आज तक एक भी गवर्नमेंट ऐसी नहीं आई है जिसने कोई रेगुलेटरी फॉर्म कर पाई हो। आपको रटवा दिया जाता है कि आपके एरिया से किस कास्ट का नेता खड़ा हुआ है इलेक्शन में, लेकिन एक छोटी सी चीज जो हर देश के नागरिक को पता होनी चाहिए, जेनेरिक और ब्रांडेड दवाइयों में फर्क, ये चीज जब से देश आजाद हुआ है आज तक एक भी गवर्नमेंट ऐसी नहीं आई जो सबको ये समझा पाए। क्योंकि अगर आपको ये चीज समझ में आ गई तो आप लोग मैनिफेस्टो में मंदिर और मस्जिद नहीं मांगोगे, आप हॉस्पिटल मांगोगे। मिडिल क्लास आदमी और एक गरीब आदमी के बीच में सिर्फ एक हॉस्पिटल के बिल का फर्क होता है। अगर मिडिल क्लास आदमी के घर में किसी को बड़ी बीमारी आ गई तो वो गरीबी रेखा से नीचे आके खड़ा हो जाता है। देखिए, doctors, pharma companies, medical stores और लैब का ये जो नेक्सस चल रहा है, इसकी वजह से सिर्फ 20% लोग ही दवाओं का खर्चा उठा सकते हैं और 40% लोग ऐसे हैं अगर वो किसी बड़ी बीमारी में फंस गए तो उनको उधार लेना पड़ता है। अब इस करंट सिचुएशन में इन सब चीजों के बीच में एक मिडिल आदमी के पास क्या सोल्यूशन है? देखिए, इसका सोल्यूशन है हेल्थ इंश्योरेंस। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आप किस कैटेगरी में आते हैं और हेल्थ इंश्योरेंस आपके लिए जरूरी भी है कि नहीं? आपको अपने आप से यह क्वेश्चन पूछना है कि कल को आपके घर में अगर कोई बड़ी बीमारी हो जाती है और आपको हॉस्पिटल जाना पड़े तो क्या आपके पास 7 से 8 लाख रुपए, इससे कम में कोई हॉस्पिटल छोड़ता नहीं है अगर बड़ी बीमारी हो, तो क्या आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बिना किसी से उधार लिए, बिना अपने आप को किसी मुसीबत में डाले इतने पैसों को आराम से दे सकती है? अगर इसका जवाब नहीं है तो आपको हेल्थ इंश्योरेंस की जरूरत है। आज की डेट में ज्यादातर लोग समझते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस काफी जरूरी चीज है, लेकिन फिर भी काफी लोग इसको पैसे का वेस्टेज समझते हैं। अभी भी लोगों में इग्नोरेंस है इस चीज को लेके। वहीं दूसरे चैलेंजेस जो आम आदमी फेस करता है वो ये है कि इंश्योरेंस कंपनी क्लेम तो बहुत बड़े-बड़े करती है बट डिलीवर नहीं कर पाती है। चीटिंग के काफी केस आते हैं जिसमें कुछ भी रीजन देके क्लेम रिजेक्ट कर दिए जाते हैं या फिर क्लेम लेने के लिए लोगों को चक्कर काटने पड़ते हैं कंपनीज के। मैं आपको Navi इंश्योरेंस के बारे में बताना चाहता हूं क्योंकि इस तरह की प्रॉब्लम्स को समझ के Navi ने इसको दूर करने में बहुत अच्छा काम किया है। किसी भी इंश्योरेंस का फायदा तभी होता है जब उसको आपको क्लेम करने के लिए घंटों इंतजार ना करना पड़े। Navi ने इस चीज की इंपॉर्टेंस को समझा और 20 मिनट में क्लेम अप्रूव पॉसिबल बना दिया है। IRDAI, the insurance regulatory and development authority of India, इसकी रिपोर्ट के हिसाब से क्लेम सेटलमेंट रेशियो में Navi इंश्योरेंस 97% पे है। 11 लाख से भी ज्यादा लोगों को Navi ऑलरेडी सर्व कर चुका है। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि जो आपके आसपास हॉस्पिटल्स हैं उनको इंश्योरेंस कंपनी कवर करती है कि नहीं। Navi 10,000 से ज्यादा हॉस्पिटल्स कवर करता है और ये नंबर बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। Navi और भी अच्छी फैसिलिटी देता है, जैसे कि Navi इंश्योरेंस के थ्रू आप किसी भी Online Doctor से अपॉइंटमेंट कर सकते हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। प्रीमियम भरना एकदम आसान है, आप 241 रुपीस की monthly EMI से भी अपना प्रीमियम पे स्टार्ट कर सकते हैं without any extra cost. Room rent पे कोई कैपिंग नहीं है, आपका पूरा इंश्योरेंस अमाउंट Navi कवर करता है। जब आप क्लेम यूज नहीं करते हैं तो 25% इंश्योर्ड अमाउंट ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है।
Navi एक्सीडेंटल इंजरी पे दो गुना तक इंश्योरेंस देता है। आपको personalised claim relationship manager allot होता है जो आपको पूरे प्रोसेस में हेल्प करता है, और आप चाहें तो Navi इंश्योरेंस पे अपने एग्जिस्टिंग इंश्योरेंस पॉलिसी को पोर्ट भी करा सकते हैं। Navi इंश्योरेंस ऑप्ट करना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं।